जैसे राम दोस्तों, वेलकम टो माई योटूब चैनल, हुजा पाथ की स्रेनी में आज मैं जो पोस्ट करने वाला हूँ, ब्रिहस्पती कवच है, अगर आपके कुंडली में दोस है, तो आप ब्रिहस्पती कवच ब्रिहस्पती बार के दिन कीजिए, आपको बेतन में बढ़ चाहिए, शीक्षा के छेत्र में अगर कोई समस्या है, तो ब्रिहस्पती कवच का पाथ करें, गुरू ब्रिहस्पती देव की किपा से आपके सारे काम सही होंगे, और धन धाने में ब्रिधी होगी, तो आए ब्रिहस्पती कवच का हम ध्यान करते हैं, जय ब्रिहस्पती, ज ब्रिहस्पति कवचं अभीष्ट फलं फलदंदेवं सर्वग्यं सूरपूजितं अमलाक्षरं अमलाधारं शांतं प्रणवामी ब्रिहस्पतिं। ब्रिहस्पति शीरह पातु ललाटम पातु में गुरू करणो सुरू गुरू पातु नेत्रे में विष्टि दायक। जीवाम पातु सूरा चायो नासा में वेदपारग। मूखं में पातु शर्वग्यो कंठ में देवता सुवप्रद। बुजंग वांगिरश पातु करणो पातु सुवप्रद। अस्तनों में पातु आगिश कुक्छिम में सुवलक्छन। नाभीम देव गुरू पातु मध्यम सुखप्रद। कंठिम पातु जगद बंद। उरूमे पातु वाक्पति। जानू जंगे सुरा चायो पादो विश्वात कस्मस्तता अन्यानी यानी चांग्यानी रक्षन में सर्वतो गुरू। इत्यत्य कवचम दिव्यम त्री संधय पठे नर शर्वान काप्ना वाप्नोती सर्वत्र विजाई भवेत अध्यम सिरी ब्रिहस्पती कवचम। ब्रिहस्पती देव के ब्रिहस्पती कवच का पाठ करते चमें पूर्व ब्रिहस्पती देव जी का पूजन विधी पूर्वा करना चाहिए। और मनुष्य को इस कवच का सुत्र उस दिन सुबा में आपका मूख पूर्व की तरफ होना चाहिए। ब्रिहस्पती देव ब्रिहस्पती कवच के अर्थ में डाल रहा हूं। हे ब्रिहस्पती देव आप समस्थ जगहों पर पूजित हो। आप मन की इक्षाओं के अनुसार फल को देने वाले हो। मैं आपको नतमस्तक होकर आपका अभिमादन करते हुए बंदन करता हूं। समस्तर की कारियों को सीध करने वाले उस जाप माला को धारन करने वाले हे गुरुदेव मैं हमेशा आपको प्रणाम करता हूं। हे ब्रियस्पती देव जी आपके दिव्य या अति सुन्दर या अलोकिक कवच को जो मनुस्य तीनों सांध्यकाल आर्थात प्रात्यकाल, मध्यकाल यों सायकाल के समय बाचन करता है। उस मनुस्य की समस्थ मन की कामनाओं को पूरी करते हो और उस मनुस्य की बिजय समस्थ जगहों पर होती है। हे ब्रियस्पती देव जी मैं आपको प्रणाम करता हूं। थैंक्यू दोस्तों, थैंक्यू पर वाचिंग मैं यूट्यूब चैनल, बहुत हर्ष के साथ कहना पड़ रहा है कि मेरे 9000 सब्सक्राइबर हो गया है। और आप लोगों के किपा ऐसी ही रही तो मैं एक लाग सब्सक्राइबर जरूर पाऊंगा। धन्यवान, थैंक्यू घरिवान।